Limitation act इस बारे में डिफाइन करता है कि कोई सूट, कोई वाद, कोई मुकदमा यदि आपको फाइल करना है तो उसके लिए टाइम पीरियड क्या है, लिमिटेशन क्या है, या किसी भी सूट के लिए या वाद के लिए लिमिटेशंस क्या हैं। तो कई बार क्या होता है कि जब कोई प्रॉपर्टी खरीद फरोख्त होती है और उसमें कोई सेल डीड यदि फ्रॉडेंट या मिसलीडिंग तरीके से गलत हो जाते हैं और उस सेल डीड का आपको पता नहीं होता है, या फिर ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में डीड ऑफ कन्वेंस यदि कर रहे हैं जहाँ पे गिफ्ट है, मॉर्गेज है, या आपने एक्सचेंज किया हुआ है या सेल कर रहे हैं, और वैसे सिचुएशन में उस ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के तहत जो भी आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसमें कोई मिस्टेक हो गई हो और आपने कोई गलत प्रॉपर्टी ले ली हो या कोई डीड गलत हो गई हो, डीड ऑफ कन्वेंस या सेल डीड या कोई भी डीड गलत हो गई हो, तो उसमें कितने समय के भीतर जो है आप सूट फाइल कर सकते हैं। और जो कोई फॉर्ज हुआ है, कोई गलत हो गया है, कोई रजिस्ट्रेशन गलत हो गई है, कोई इंस्ट्रूमेंट गलत हो गया है, तो उसको कैंसिल या सेट असाइड करने के लिए लिमिटेशन क्या है और ये limitation act कैसे डिफाइन करता है। तो देखिए, limitation act 1963 के जो पार्ट थ्री में है उसमें सेक्शन 58 है और पार्ट फोर में सेक्शन 59 है। ये दोनों सेक्शन को बहुत अच्छे से ध्यान रखिए, सेक्शन 58 और सेक्शन 59। सेक्शन 58 क्या कहता है? To obtain any other declaration, इसकी लिमिटेशन है तीन साल, थ्री इयर्स। अब आपका जब भी कोई कोई ऐसा चीज़ पता चलता है जहाँ पे आपको पता चले कि कोई चीज़ जो है फॉर्ज या गलत तरीके से हो गई है, तो आप जो है सेक्शन 58 को बेस बनाते हुए सूट फाइल कर सकते हैं और रेमेडी प्राप्त कर सकते हैं। ठीक वैसे ही जो सेक्शन 59 है वो क्या कहता है कि to set aside, to cancel और सेट असाइड एन इंस्ट्रूमेंट और डिक्री और for the rescission of a contract. मान लीजिए इसकी भी समय सीमा तीन साल बताई गई है, लेकिन इसमें क्या है कि आपको ये जो फैक्ट है कि कोई चीज़ गलत एग्रीमेंट हो गई है या कोई डीड गलत हो गई है, सेल डीड या कोई भी डीड या ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी में कोई गलत हो गई, ये बात आपको पता कब चली ये उस पर तय होता है। यानी कि जब से आपको पता चला हो कि कोई चीज़ गलत हुई है, उस पता चलने के तीन साल के भीतर आपको फाइल करना है। व्हेन देखिए इसमें ये लिखते हैं suits relating to decree and instrument, part four में क्या लिखते हैं, when the facts entitling the plaintiff to have the instrument or decree cancelled or set aside or the contract rescinded first become known to him.
तो यहाँ पे जब आपको पहली बार पता चलता है तो आपको वहाँ पे फाइल करना है। इस बारे में सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर है जो मैं आपको बता देता हूँ। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जैसे कि उसमें इस फैक्ट को डिसाइड किया गया है कि within which period suit for cancellation of sale deed can be filed. अब ये मामला जो है civil appeal number one double zero seven of two thousand thirteen का है और ये डिसाइड हुआ है 14 दिसंबर 2018 को। ये जमीला बेगम वर्सेस शमी मोहम्मद का है और इस मामले में ऑनरेबल कोर्ट ने बताया है कि सेक्शन 58 और सेक्शन 59 के तहत आप जो है सूट फाइल कर सकते हैं, लेकिन इसकी समय सीमा जो है Limitation act 1963 से तय होगी, जो कि तीन साल है। कुल मिलाकर के ये बात समझने लायक है कि यदि कोई सूट आप फाइल करना चाहते हैं जो करेक्शन के लिए Limitation act के तहत जहाँ पे कोई फ्रॉडेंट या कोई गलत चीज़ हो गई है, तो आपको तीन साल के भीतर फाइल करना होगा और सेक्शन 59 के तहत यदि आपको इस गलती का पता जब चला है वहाँ से तीन साल ये पीरियड काउंट होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि Limitation act.